जारखन में सियासी हलचल के बीच रायपुल जा रहे विधायकों की एक बस राची एरपोर्ट पर हादसे का शिकार हो गई। इस हादसे में बस का शीशा तूट गया है। बताया जा रहा है कि एरपोर्ट के अंदर जाने के क्रम में गेट छोटा होने के कारण गोल वो बस उसमें फस गया था जिसके कारण बस का शीशा तूट गया। बतादे की पत्थर खनना वंटन मामले में Office of Profit केस का सामना कर रहे मुख्यमंत्री हेमन सोरेन को महागट बंधन के विधायकों में सेंध मारी का दरस अदा रहा हैं। ऐसे में महागट बंधन के सभी विधायकों को कांग्रेस शासित 36 कर ले जाने का फैसला किया। बताया जा रहा है कि सरकार ने इंडिगो का प्लेन कराया बुख कराया है। बतादे की यूपिये गट बंधन के विधायक सीम हेमन सोरेन के साथ राची एयरपोर्ट पहुँचे हैं। वहां से उनके कांग्रेस शासित 36 कर की राच्थानी रायपोर्ट जाने के लिए उड़ चुके हैं। बताया जा रहा है कि रायपोर के मेरफेर गोल्ड रिजॉट में इन विधायकों को ठैणाया जाएगा। वहीं हब है कि इस रिजॉट को दो दिन के लिए बुख किया गया है। साथ ही इूपिये के विधायकों की सुरक्षा के लिए रायपोर के इस होटल को हाई सेक्यूरिटी जोन गोशिद किया गया है। यही नहीं सुरक्षा के लिए एक DSP और दो इंस्पेक्टर के नेत्रतु में भारी तैनाती की गई है।